गुद मॉर्निंग डैडी गुद मॉर्निंग पेपा हाँ डैडी सुबह हो गई गुद मॉर्निंग डैडी मॉर्निंग बिटा डैडी मुझे रात बर नीन ने आई क्यों कई से नीन ने आई आई आपको क्या आपको किसी ने परेशान किया अगर किसी ने परिशान किया है तो मुझे बताओ, मैं उसकी खबर लोगा डैडी, मुझे जोज ने परिशान किया है जोज सूती समय बहुत खराटे लेता है और मुझे नीन नहीं आती है इसलिए मेरे आज नीन नहीं हुई और मैं बहुत परिशान हूँ डैडी नए डैडी दिदी कुछ भी बोलती है मैं क्या कभी खराटे लेता हूँ क्या अगर मैं खराटे लेता तो मेरी में निन खुल जाती न कुछ भी बोलती है दिदी डैडी आपको लगता है मैं कुछ भी बोलती हूँ यह मुझे बहुत परिशान किरता है खेलने में नहीं देता है डाड़ी आप कुछ तो भूला इसको जाज क्या आपने दिदी को परिशान किया नहीं डाड़ी मैं तो सो रहा था ठीक ठीक इसके आगे ये नहीं होना चाहिए ओके ओके चलो चलते चलो खाना खाने का टाइम हो गया चलो सब लोग आजा डाड़ी ममे खाना खाने को बुला रही है क्या हम जाए बिल्कुल जाए मुझे भी भूक लग रही है तो चलो चलते है क्या आपने सुना नहीं मैंने आपको खाना खाने के लिए बुलाया है और आपको भी इदर आने रहा है क्या आपको भूक नहीं लगी है अरे भूक तो लगी है लकिन तुम खाना तो बताओ किदर है हम जल्दी से खाना खालेगे और फिर बाहर चलेंगे ए बाहर बहुत मजाएगा हाँ मुझे भी बहुत मजाएगा डाड़ी तो चलो खाना खाने के लिए ए चलो डाड़ी लिए और बहुत मुझे उयाएगा